कुछ यह वालकम टू माइ न्यूब्लाग पऊच गया गाउम और अगली दिन का ये वीडियो है अभी मैं जस्ट तू कि उडा चाह पीया क्या नास्ताब दाख चो भी है सब कर लिया हैंड गाउन को देख रहों सुझ दरता तो निखर-निखर क्या आती है गाउन में आज मैं अपने इस ब्लॉग में पुरा अपना होम टूर रहाँगा अपना घर दिखाऊं गाउंगा जितने भी घर हैं रोड हैं, चोड रहा है सब धिखाऊंगा, एरे देरे धेरे रखो बस मेरे साथ ब्लॉग में बने रो आज मैं चरवने कराऊंगा अपमें गाउं की यह हमारे घर के सामने उला रो अमारा गयर गाउं के सुरुवात मी ही है तो यहां से अगर आओगे तो आप शुरुआत हो जाता है, ओपर ओपर, ओपर, हमारे घर के पास में ये कदम पड़ा है, कदम खाने वाली चीज़, पक जाता है ना, फरगे, तो इसको खाते पीते हैं, बट अभी तो कच्चा ही है पूरा, अभी साइसे पड़ा भी नहीं है ये हमारा कीत है, और ये लेगा पेड़, जो की थोड़ा बहुत केला उस पे लगा हुआ है, और ये हमारा आम का पेड़ है, ये है, पलिए पूरा बगीचा था, बट अभी फिलाल काट आट के खेद बना दी है, बगीचा नहीं है, कुछ पीड़ी बचे हैं आम के उभी, परे काव में तीन गर हैं, तो तीनों गर मतलब एक तो बहुत पहले बन गया था, दो अभी हाली में बने, नहीं नहीं, ओ देखो, डोरी है, पूर्भी पता नहीं कर, ये देखो, चरी डोरी है, गाव में आते ही मेनत करने लगें इन लोग, तो वो सामने वाला अपना घर ह और यहाँ पर भैस वाज मतलब बान के रखते हैं, ये घर है अपना जिसमें हम रहने वाले हैं, तो ये घर तो हो गया, दूसरा घर मैं आपको दिखाता हूं, उस साइड एक घर हो रहा है, और जिस पर मैं चल रहा हूं, ये एक गर है, ये मेरे चाचा का है, और मतलब ये अभी हाली में बनवाया, और ये सामने वाला घर, जो कि मेरे बीच वाले चाचा का है, और वो सामने वाला घर, मेरा, गाओं में भाई, हम लोग के आते ही बहुत ज़्यादा तेज बारिश तोरो हो गई है, देखो, अभी में जाने आला ता बाहर घूमने, बर जाने ही पा मोबाईल का कवर नहीं है, और ये बाहर भी नहीं जाता है, अब बैट के इंतिजार करना पड़ रहा है इदर के, अभी बारिश हो रही है, बहुत भेलकर, और मैं इस बारिश में निकला हूँ ब्लॉगिंग करने, और ये रहा मेरे गाओं का फोड़ा सा सीन, बाहों में ब बहुत बहुत जन्मत जैसे सुकून है, और मैं क्या ही बताओं कितना सुकून है अच्छली मैं मेरा मन नही था, मम्मी बाबा मना कर रहे थे, दादी की मज्जा भी नहीं, तो मैं जाने वाला भी नही था, लेकिन मैं बोला ब्लॉगिं करना है तो निकलना पड़ेगा मेरी ही जाओं तो भी देखो यह हमारे गाओं का नहर है या और यह यहां से स्टार्ट होता है, पीछे से हमारा गाओं ही यहां से हम लोग हमिसे आती जाते हैं गयों बाद वहां कुछ दिखाओं हूँ आगे बहुत कुछ खेच, जिटना खेच हो जाए अभी तो पहला ही दिन ह मेरा समझ नहीं आरहा ना कहां से स्टार्ट करूँ और क्या सुरू करें क्योंकि बहुत कुछ है पताव दिखाने के लिए गाओं है, मुममे में इतना कुछ दिखा दिया था कि नहां पर आप जादा कुछ बता नहीं था, पज़्याली चीज दिखाना बादी है, अब सब कु तो अभी फिलाल मैं जा रहा हूं चवड़ाहे पे और आपर ट्राक्टर बगेरा चल जी इतना दिखने रहा रहेगा और इस साइड आगे मेरा खेत है तो मैं अभी देखा नहीं बहुत छूटा था तब से मां खेत उत में जाना बन किया मुम्माई चले गया अभी सब क्या ध और यह बगीजा मैं आपको बताओं इसमें हम जूला जूलते थे बच्पन में आम के पेड़ है ना हो तो सामके पेड़ पे हम लोग अपना जूला लगा के जूलते थे गाउं देखो हम लोग आए गाउं में बारिष स्टार्ट हो गई लेकिन मास्त है मैं भीगना चाता लेकिन घर वाले तब से रोकी रहता है मैं भूला सालो बात मैं बारिष में आया हूं भिघना तो बंता है लोड तो पूरा सुन साने आए ज़ो यहां पर अभी बopathा रहे हैं आपको बता दूं की कल लगेगा हमारे इधर जहां जा रहू हूं तो मजह आने वाला है क्या बोलते लीवा जो भी बोलते और अभी ये सब होने के बाद बैठाएंगे उस दिन से बारिश नहीं हो रही थी बारिश का सेजन होके भी तो मौसं दुआ घडबर ता तो सुका सुका पढ़ गया था ये नहर है मैं से पानी लेके लोगों को अपने खेत में डालना पड़ रहा था पर अभी बारिस से स्टार्ट हो गई है तो अभी टेंसर ने किसका कहा है बच्छडा छूड़ गया भाई यहां पर कोई छूड़ के चल लिया बारिस के मौसम में गाउं पुरा हरा भरा दिखने लगता है यह सीन काफी ज्यादा नीचर के क्ल लोज दिखता है मममई में तो बहुत कम देखने मिलता है हरा भरा सब कुछ हर जगा और गाउं में तो हर जगा आपको हरा भरा दिखी जाएगा कहीं भी निगलो हर जगा पेड़ पौधा सब कुछ हरा भरा दिखेगा गाउं में कुछ चीजे मुझे करना बहुत ज्यादा बॉल विए कुल लगाना यह सब से ज्यादा पसंद वारीस के मुश्म मिने मजहीं लाइफ कब तक सही रहती है मौलूब जब तक आप कुछ दिनों के लिए यहां पर है जिसे एक मेंना देश दिन पंदा दिन दो मेंने के लिए हैं तो आपके लिए लाइफ सही है अगर जिन्दगी बढ़ेगा तो फिर यहां पर हाड वर्ट बहुत ज्यादा करना पड़ता ह बहुत जादा महनत करना पड़ता है यह रहा हमारे इधर करना है वावाव पसंदे मुझे गाओं यह मैं पहुंचने आला उपने चोड़ाये पर यहां पहले स्कूल का अभी भी साइथ है कि नहीं पता नहीं पहले मेरे जब मैं बश्मन में पढ़ता था तो यही पराता थ पढ़ने और यहां का मैं मास्टर बहुत खराब था मतलब यह पढ़ाने में उच्छा था खराब इसलिए बोल रहा हूं कि कि भाई यहां आ जाता था गर पर उठाने सर्थ ना और भी पर पोच गयो चोड़ाये पर अभी चोड़ाये पर मैं पहुंच यहां पर मैं बैटक और आपको यह दिखाता हूं पकोड़ी में एक मैं आपको सही से दिख रहा हूं चाहे रख दू कि सज बताओं आई सालों बात नहीं फिल्चे खा रहा हूं एश्ट वही गांवाला में मज़ा आजाता है तो गांवा खाने के लिए मैं मतता हूं हमेचा जब भी आओंगा क तो अभी मेरी गाओं में भी बात रही आमान अंकित सबसे बात हुआ है यहां पर आया चाहे पिया खाया टोटल दो पकोड़ी लिया था एक चाहे तो सतरह रुपे वा पता नहीं इसमें मैं पूचा भी ने को क्या कितने का है अभी मैं जिट साइड से इस साइड से फिर व मेरा यही था भीगना था मुझे इसलिए मैं आया था भीग के आया चाय पिया मस्द मज़ा आया अभी चलते हैं गुमते फिरते घर तो चल यह निकलते हैं गुमते फिरते हैं यह हरा भरा मजारा देखते हुए घर पर निकलते हैं यह है आप कहीं भी जाओ कहीं भी भूमने फिने जहों में रहता है या ममई में रहता है गाउच है उसके लिए घाउच का सबोग ह्पार नहीं होता है इसके पूरा घाध जमाया है कितना कटाइब भीटाइवानीय हो नहीं हो फूरा पानी जा यहां से मेड़ा बैर भी दिख रहा है किर्छ दोने के इंदर थोड़ा थोड़्या पानी जा रहा है तो अभी बंद करते हैं और बचारा बिचारा कपसे यहीं ख़ड़ा है कोई लेने ही नहीं आया तो चलिए आप डारेक आपको घर पे मिलेंगे घर पे सुरू करेंगे अपना व्लागिंग